नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSC 132 के चैप्टर नंबर 9 को पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम होगा न्यायपालिका। इससे पहले 8 चैप्टरों की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है। यदि आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है, सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुन लीजिएगा। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं भारत में न्यायपालिका की स्थिति के बारे में। इससे पहले हम चैप्टर शुरू करें, इससे पहले कुछ चीज़ें जान लेते हैं। देखो, जब हम न्यायपालिका की बात करते हैं तो ये सरकार का तीसरा अंग होता है, क्योंकि मैंने बताया था आपको पिछली क्लासों में कि सरकार के कितने अंग होते हैं। सरकार के 3 अंग होते हैं, जिसमें एक कार्यपालिका होती है, एक विधायिका होती है और एक न्यायपालिका होती है। जब हम न्यायपालिका की बात करते हैं तो न्यायपालिका कार्यपालिका और विधायिका से पूरी तरीके से स्वतंत्र होती है, पूरी तरीके से निष्पक्ष होती है। ये अपने निर्णय स्वतंत्र और निष्पक्ष होकर दे सके, इसके लिए भारतीय संविधान में बहुत से प्रावधान किए गए हैं। पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि जब हम न्यायपालिका की बात करते हैं तो न्यायपालिका के शीर्ष पर तो सर्वोच्च न्यायालय, जिसे हम सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, उसके बाद उसके अधीन में उच्च न्यायालय है जो कि हर राज्य का अपना एक हाई कोर्ट है, और उसके अधीन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है और अन्य न्यायालय हैं जो कि इस चैप्टर में हम अध्ययन करेंगे। यानी कि भारत में न्यायालय की संरचना किस प्रकार की है, तो भारत में न्यायालय की संरचना में सर्वोच्च पे कौन है, तो सर्वोच्च पर सुप्रीम कोर्ट है जो कि कहाँ पर है, दिल्ली में। उसके बाद अपने हर राज्यों का एक हाई कोर्ट है, और उसके बाद हाई कोर्ट के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है जो कि हर अपने ज़िले का है। इसके अलावा अन्य न्यायालय भी हैं। ठीक है भाई, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो, भारतीय संविधान के भाग 5 में आर्टिकल 124 से लेके 147 तक, भारतीय संविधान के भाग 5 में आर्टिकल 124 से लेकर 147 तक सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के गठन और स्वतंत्रता, न्याय क्षेत्र, शक्तियों का वर्णन किया गया है। तो आपसे कोई पूछे कि सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकारों का वर्णन कहाँ किया गया है, तो भारतीय संविधान के भाग 5 में किया गया है और आर्टिकल 124 से लेकर 147 तक। इतनी बात क्लियर हो गई आपको। अब देखो, सबसे पहले चैप्टर में यह बताया गया है कि भारत में न्यायपालिका की उत्पत्ति कहाँ से हुई। तो देखो, भारत में जो न्यायपालिका की उत्पत्ति हुई है ना भाई, वो हुई है ब्रिटिश काल के दौरान, क्योंकि उससे पहले हमारे यहाँ राजतंत्र चलता था और राजतंत्र के दौरान राजा ही जो आदेश देता था वही सर्वोपरि होता था, राजा ही न्याय का दरबार लगाता था। लेकिन जब ब्रिटिश शासन भारत में आया, औपनिवेशिक काल भारत का जब शुरू हुआ, तो भारत में न्यायपालिका की उत्पत्ति हुई जब 1773 में अंग्रेजों ने एक कानून बनाया था, रेगुलेटिंग एक्ट। तो 1773 में जब रेगुलेटिंग एक्ट बनाया गया तो उसके बाद भारत में पहला जो न्यायालय स्थापित हुआ वो कलकत्ता में स्थापित हुआ, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश था और 3 अन्य न्यायाधीश थे, जिसकी नियुक्ति ब्रिटिश क्राउन के द्वारा की गई थी। इसे राजा का न्यायालय भी कहा जाता था। ये ईस्ट इंडिया कंपनी का कोर्ट नहीं था, बल्कि ये क्या था, ब्रिटिश शासन का कोर्ट था। इस कोर्ट के अगर आप अध्ययन करोगे पॉलिटिकल की किताबों में तो आपको पता चलेगा, इसमें हिंदुओं के जो मुकदमे थे वो हिंदुओं के कोर्ट के हिसाब से सुनवाई होती थी और जो मुसलमानों के मुकदमे थे उन्हें मुसलमानों के कोर्ट के हिसाब से सुनवाई होती थी।
आगे चलकर भारत की अन्य रियासतों में और प्रेसिडेंसियों में धीरे धीरे करके कोर्टों की स्थापना की गई। पहली बार सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना मद्रास में हुई, इसके बाद और फिर आफ्टर that Bombay में। इस पर न्याय व्यवस्था दो प्रकार की थी, एक सर्वोच्च न्यायालय और एक प्रांतों के अंदर सदर न्यायालय। जैसे आज भारत में राज्य हैं, वैसे भारत में पहले प्रांत थे। तो प्रांतों के अंदर कौन से न्यायालय चलते थे? प्रांतों के अंदर सदर न्यायालय चलते थे। और जो प्रेसिडेंसियाँ थी, जैसे Mumbai presidency, Madras presidency, Calcutta presidency, इन सब के अपने अलग न्यायालय थे। तो भारत में रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना होती है कहाँ पर? कलकत्ता में। इसके बाद अन्य प्रेसिडेंसियों में भी न्यायालयों की स्थापना होती है, लाइक that Madras में, फिर उसके बाद बम्बई में, और हर प्रांत में अपना एक सदर न्यायालय भी था। इसके अलावा कलकत्ता, मुंबई, मद्रास के अलावा जो ब्रिटिश प्रीवी काउंसिल थी, ये सबसे बड़ी अपील की जगह थी। इसके बाद कहीं पर अपील नहीं की जा सकती थी। तो आपसे कोई पूछे भारत में न्यायपालिका की उत्पत्ति कहाँ, कब हुई, कैसे हुई, तो आप बताओगे भारत में जब ब्रिटिश काल आया, भारत में जब औपनिवेशिक काल शुरू हुआ भारत का, तो भारत में जो न्यायपालिका है ये ब्रिटिश की ही then है, जहाँ सबसे पहले 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से 1774 में, यानी कि 1774 में कलकत्ता में सबसे पहले न्यायालय की स्थापना की गई। फिर भारत की अन्य प्रेसिडेंसी और प्रांतों में भी धीरे धीरे करके न्यायालयों की स्थापना की गई है। अब देखो हम भारत के सुप्रीम कोर्ट का अध्ययन करेंगे। तो भारत के अगर संपूर्ण न्याय व्यवस्था की बात की जाए, जैसे मैंने बताया आपको कि सबके सबसे सर्वोच्च पर कौन सा है, सुप्रीम न्यायालय है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट है। उसके बाद हर राज्य को क्या है, अपना हाई कोर्ट है, जिसे हम उच्च न्यायालय कहते हैं। जैसे दिल्ली उच्च न्यायालय, उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय है प्रयागराज में, जिसे इलाहाबाद के नाम से भी जाना जाता है। तो हर अपने स्टेट का एक क्या है, हाई कोर्ट है। तो संविधान का मानना यह है कि जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके द्वारा घोषित कानून जो है वो पूरे भारत में रहने वाले हर एक व्यक्ति के लिए बाध्यकारी होगा। सर्वोच्च न्यायालय के जो कानून हैं वो अन्य जो न्यायालय हैं उनके द्वारा भी मान्य होगा। इसके अलावा ऐसे राज्य जिनके अपने उच्च न्यायालय हैं और कुछ ऐसे राज्य हैं भारत में जिसमें दो राज्यों के उच्च न्यायालय हैं, जैसे पंजाब हरियाणा का एक ही हाई कोर्ट है, क्योंकि पहले ये एक ही था, आगे चलकर ये दो भागों में बट गया। तो ऐसे राज्य जो आगे चलकर दो भागों में बट गए हों उनका अभी भी एक ही हाई कोर्ट है। तो इतनी बात आपको पता चल गई कि भारत में न्याय व्यवस्था कितने स्तर पर विभाजित है, तीन स्तर पर विभाजित है। सबसे ऊपर कौन है, सर्वोच्च न्यायालय, फिर कौन है, उच्च न्यायालय, फिर कौन है, सत्र न्यायालय या फिर जिला न्यायालय जिन्हें कहा जाता है। भारत का जैसा कि आप सभी को पता है संविधान संघीय संविधान है, दोहरे स्तर पर सरकारें हैं। ऐसे में कई बार विवाद उत्पन्न होते हैं, इन विवादों की सुनवाई सीधे सुप्रीम कोर्ट में होती है। अब हम पढ़ेंगे कि सुप्रीम कोर्ट की संरचना किस प्रकार से होती है, सुप्रीम कोर्ट में नियुक्तियां किस प्रकार से होती हैं। तो जब आप सुप्रीम कोर्ट की बात करोगे तो सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में, देखो ये किताब थोड़ी सी इसमें अपडेटेड नहीं है, कई जगह मिसप्रिंट भी है, तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा बता सकूँ। तो सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में एक तो मुख्य न्यायाधीश है जिसे हम chief chief justice of India कहते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश कहते हैं।
और जो कि इस समय कौन है, चंद्रचूड़ जी हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में एक कौन होता है, मुख्य न्यायाधीश होता है, जिसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहा जाता है। उसके साथ साथ अन्य न्यायाधीश होते हैं। तो भारत में इस समय टोटल जो जजों की संख्या है सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो चौंतीस है, जिसमें एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, प्लस में थर्टी थ्री जो हैं वो अन्य न्यायाधीश हैं। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी तो उस समय मात्र इसमें आठ न्यायाधीश थे। यानी कि 2019 में केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जितने भी न्यायाधीश थे उनकी संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी है, चौंतीस। 2019 से पहले इसमें कितने थे, इकतीस, यानी कि पहले एक मुख्य न्यायाधीश था, तीन अन्य न्यायाधीश थे। फिर 2019 में इसकी संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी गई है, चौंतीस। लेकिन जब सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी तो उस समय इसमें कितने न्यायाधीश थे, उस समय इसमें आठ न्यायाधीश थे। यानी कि मूलतः उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी थी, आठ थी। एक मुख्य न्यायाधीश था, सात अन्य न्यायाधीश थे। समय समय पर संविधान में संशोधन हुआ और इन न्यायाधीशों की संख्या बढ़ती गई। यानी कि मूलतः ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में कितने न्यायाधीश थे, सात अन्य न्यायाधीश थे और एक मुख्य न्यायाधीश था। फिर समय समय पर संशोधन होते गए और धीरे धीरे करके इनकी संख्या बढ़ती गई। जैसे 1956 में इनकी संख्या 10 थी, 1960 में इनकी संख्या को बढ़ाकर 13 कर दिया गया, फिर 1977 में इनकी संख्या को बढ़ाकर 17 कर दिया गया, फिर 1986 में इनकी संख्या 25 हो गई, 2008 में 30 और 2019 में 33 अन्य न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश हो गया। न्यायाधीशों की नियुक्ति की बात करोगे तो न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि डायरेक्ट ना न्याय डायरेक्ट ना राष्ट्रपति न्यायाधीश की नियुक्ति कर देगा। इसके लिए एक सिस्टम बना हुआ है जिसे हम कॉलेजियम सिस्टम कहते हैं। कॉलेजियम सिस्टम में जो राष्ट्रपति है ये मुख्य न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है न्यायाधीशों के परामर्श से ही करता है। ये पूरा का पूरा एक सिस्टमेटिक कमेटी बनाई जाती है जिसके माध्यम से सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों का क्या होता है, चयन किया जाता है। तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 124 के क्लॉज 2 में राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के जजों की नियुक्ति करेगा, उसे शपथ दिलवाएगा, इसका वर्णन किया गया है। लेकिन ये सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति है विभिन्न न्यायाधीशों के साथ विचार विमर्श करने के बाद करता है। इससे पता चलता है कि पूरी की पूरी पावर प्रेसिडेंट के, प्रेसिडेंट के पास नहीं है, राष्ट्रपति के पास नहीं है। आगे अगर हम बात करें तो समय समय पर न्यायाधीश की नियुक्ति को लेकर विवाद होते रहे हैं। 1973 में सबसे बड़ा विवाद हुआ था जब इंदिरा गांधी जी की सरकार थी। उसमें क्या था, उस समय ना सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनाने की परंपरा थी कि जो सबसे ना वरिष्ठ न्यायाधीश होगा उसे ही मुख्य न्यायाधीश बनाया जाएगा, जो सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश होगा उसे ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाएगा। तो उस समय जिसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाना चाहिए था उसको तो बनाया नहीं गया, जबकि ए एस रे को मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। इस किताब में आपके ना एस एस रे है, कुछ किताबें एम एन रे भी लिखती हैं। तो कुल मिलाकर आप ये ध्यान रखिएगा कि एस एस रे को भारत का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया, जबकि किसी और जज को नियुक्त होना था।
तो उस समय के जो मुख्य न्यायाधीश थे एस एम सीकरी, इनकी सिफारिशों को भी सरकार ने नहीं माना। ऐसे में न्यायपालिका और विधायिका के बीच में बहुत बड़ा विवाद हो गया और उन अन्य न्यायाधीशों ने जिनकी नियुक्ति होनी थी उन्होंने क्या करा, अपने पद से इस्तीफा दे दिया। आगे चलकर संसद ने कानून बनाए और ये कहा कि न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित एक व्यवस्था होनी चाहिए और उसी व्यवस्था का नाम दिया गया कॉलेजियम व्यवस्था। इसमें यह निर्णय लिया गया कि वह व्यक्ति जो भारत का नागरिक होगा उसे ही सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की योग्यता होगी। इसके अलावा वो बंदा उच्च न्यायालय में पाँच वर्ष तक कार्य किया हो या फिर किसी उच्च न्यायालय में दस वर्ष तक उसने वकालत करी हो, ये सब उसकी योग्यताएँ निर्धारित की गई। इसके अलावा वो राष्ट्रपति की नज़रों में एक वरिष्ठ और प्रतिष्ठित अधिवक्ता हो। तो ऐसा व्यक्ति जो सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश पद के लिए आवेदन कर रहा है उसको ये ये योग्यताएँ होनी ही चाहिए कि कम से कम वो एक तो भारत का क्या हो, नागरिक हो, उसके अलावा किसी उच्चतम न्यायालय में उसने पाँच वर्ष तक वकालत का अनुभव हो या फिर कार्य करने का अनुभव हो, इसके अलावा किसी उच्च न्यायालय में दस वर्ष तक वकालत का अनुभव हो या फिर वो राष्ट्रपति की राय में एक वरिष्ठ और प्रतिष्ठित विधिवक्ता हो। न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए जो कॉलेजियम समिति है, कॉलेजियम जो व्यवस्था है, इसकी बात की जाए तो ये भारत में बहुत ज़्यादा लोकप्रिय है क्योंकि इसमें न्यायाधीशों के चयन के लिए खुद न्यायाधीश ही होते हैं। इस प्रणाली की शुरुआत 1990 में दो महत्वपूर्ण निर्णयों के बाद की गई थी ताकि सर्वोच्च न्यायालय को कार्यपालिका और विधायिका से क्या रखा जाए, मुक्त रखा जाए और सर्वोच्च न्यायालय स्वतंत्र होकर अपने निर्णय दे सके। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के कार्यकाल की अगर बात की जाए तो इनकी मैक्सिमम जो एज होती है वो 65 होती है, यानी कि पैंसठ वर्ष की आयु में ये क्या हो जाते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं। पैंसठ वर्ष की आयु तक ये बाकी अपने पद पर बने रहते हैं। इन्हें या तो इस्तीफे द्वारा हटाया जाता है या फिर इनके दुर्व्यवहार होने पर इनके पद से इन्हें हटाया जाता है। अगर इनके पद से इन्हें हटाया जा रहा है तो उस प्रक्रिया को महाभियोग कहते हैं, जिसे संसद में शुरू करना पड़ता है और ये दो तिहाई बहुमत से पारित होती है। इसमें क्या होता है, संसद में जितने भी लोग बैठे हैं उनके आधे लोगों का प्रेजेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उनमें से भी दो बटे तीन लोगों की हाँ होनी ज़रूरी है। यानी कि संसद में जैसे लोकसभा में टू फोर्टी फाइव मेंबर हैं, फाइव फोर्टी फाइव मेंबर हैं, तो उनमें से टू सेवेंटी थ्री मेंबर्स का उस दिन प्रेजेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिस दिन न्यायाधीश के ऊपर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जाएगी, और उनमें से भी दो तिहाई लोगों का हाँ कहना ज़रूरी है। 545 के फाइव फोर्टी फाइव भी प्रेजेंट हो सकते हैं, लेकिन 273 का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा भारत की अगर बात की जाए तो भारत में कुछ न्यायाधीश ऐसे हैं जिन पे महाभियोग की प्रक्रिया तो शुरू की गई लेकिन वो सफल नहीं हो पाया। जैसे कि एक न्यायाधीश थे वी रामास्वामी, इनकी बात की जाए तो इनके कार्यकाल में कई प्रकार की अनियमितताएं पाई गई। ऐसे में तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया। कमेटी ने पाया कि बड़े स्तर पर इन्होंने अपने पद का दुरुपयोग किया है जिससे जनता के हितों को चोट पहुंची है।
इसी प्रकार से एक न्यायाधीश थे वी रामास्वामी, ये ऐसे पहले जज थे जिनके खिलाफ महाभियोग की कार्यवाही शुरू की गई थी। जज रामास्वामी ने हालांकि यह आरोप लगा कि उन्होंने बहुत सारे खामियां हैं उनके काम में, आगे चल कमेटी आगे चलकर कमेटी ने यह पाया भी, लेकिन आगे चलकर जो कांग्रेस सरकार थी वो मतदान से अलग हो गई, तो ऐसे में महाभियोग नहीं लग पाया। लेकिन बाद में जज रामास्वामी ने खुद ही अपने पद से क्या दे दिया, इस्तीफा दे दिया। न्यायाधीशों के वेतन की बात करें तो वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश है इनका दो लाख अस्सी हज़ार वेतन है और अन्य न्यायाधीश को ढाई लाख वेतन है। इतना उच्च वेतन इसलिए दिया गया है ताकि सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जज हैं वो सभी स्वतंत्र होकर अपने निर्णय दे सकें, बिना किसी पक्षपात के अपने निर्णय दे सकें। क्योंकि जब एक जज अपने आत्मनिर्भर होगा तो वो क्या होगा, किसी और के आगे हाथ नहीं फैलाएगा। यही सोचकर क्या किया गया है, उसकी वेतन इतना ज़्यादा निर्धारित किया गया है कि वो निष्पक्षता के साथ अपना कार्य कर सके। जैसा कि आपकी किताब भी लिखती है कि न्यायाधीशों का सबसे महत्वपूर्ण तत्व उनकी स्वतंत्रता को निर्धारित करता है, वह है उनका वेतन। उनका वेतन बहुत अधिक निर्धारित किया गया ताकि वो स्वतंत्र, कुशल और निष्पक्ष तरीके से कार्य कर सकें। वेतन के अलावा उन्हें आधिकारिक आवास भी दिया जाता है जो पूरी तरह से मुफ्त होता है। संविधान में ये प्रावधान किया गया है कि किसी भी परिस्थिति में जो उनके वेतन और भत्ते हैं उनमें कटौती नहीं की जाएगी। अधिकारों की बात की जाए तो राजनीतिक विवादों से बचने के लिए संविधान ने जजों को कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं। न्यायालय को यह भी अधिकार दिया गया है कि ऐसा व्यक्ति जो न्यायालय के खिलाफ बोलता है या फिर न्यायालय की अवमानना करता है तो न्यायालय उसके ऊपर भी कार्रवाई कर सकता है। तो अगर यहाँ से छोटे-छोटे क्वेश्चन बनते हैं आपसे कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया क्या है, तो इन प्रश्नों का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। आगे चैप्टर में सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार की बात की गई है। अगर बड़ा क्वेश्चन आएगा तो वो यहीं से आएगा कि सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार बताइए। तो देखो, सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार का मतलब है कि हम सर्वोच्च न्यायालय के पावर की बात कर रहे हैं। तो वैसे तो सर्वोच्च न्यायालय के सात क्षेत्राधिकार हैं, लेकिन आपकी किताब में चार दिए हैं, आपके कोर्स में चार दिए हैं, ठीक है भाई। तो अगर हम बात करें सबसे पहले तो हम मूल क्षेत्राधिकार का अध्ययन करेंगे, जिसे हम आरंभिक क्षेत्राधिकार भी कहते हैं। तो देखो, मूल क्षेत्राधिकार का मतलब यह है कि ये कार्य सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही करेगा, बाकी अन्य कोर्ट नहीं करेंगे। तो भारत में जो केंद्र और राज्य सरकारों से संबंधित विवाद होते हैं, ये विवाद सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही सुलझाए जा सकते हैं। दो राज्यों के बीच में भी अगर विवाद है तो ये विवाद भी केवल और केवल सर्वोच्च न्यायालय में ही सुनवाई इनकी हो सकती है। जैसे कि मैंने हाईलाइट भी यहाँ पर कर रखा है कि जब हम सर्वोच्च न्यायालय के विशेष अधिकार की बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि भारत में अन्य किसी न्यायालय के पास ऐसे अधिकार नहीं हैं। इस तरह सर्वोच्च न्यायालय के जो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है उसका मतलब यह है कि उसकी सुनवाई सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही की जा सकती है। तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में क्या है, तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में सबसे पहली बात यह है कि केंद्र और राज्य के बीच में अगर विवाद होंगे तो उन विवादों का सॉल्यूशन कहाँ पर होगा, केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में। अगर दो राज्यों के बीच में भी विवाद है तो उसका भी सॉल्यूशन कहाँ पर होगा, सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में। अगर केंद्र शासित प्रदेशों के बीच में भी विवाद है तो उसका भी सॉल्यूशन कहाँ पर होगा, सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में, और कहीं नहीं। ठीक है भाई, आगे देखो, भारत की बात की जाए तो भारत के जो सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था है ये संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है और ऑस्ट्रेलिया से ये प्रभावित है। जबकि ब्रिटेन की बात करो तो ब्रिटेन में सर्वोच्च न्यायालय को इतनी सारी शक्तियाँ नहीं दी गई जितनी हमारे यहाँ सर्वोच्च न्यायालय को शक्ति दी गई है। इसके अलावा मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए भी सर्वोच्च न्यायालय को पहले विशेष अधिकार प्राप्त है, यानी कि मौलिक अधिकारों के लिए भी जो रिट है आर्टिकल बत्तीस के तहत वो सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही जारी कर सकता था। लेकिन आगे चलकर क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट के कार्य क्षेत्र बढ़ते चले गए, तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने ये शक्ति अब हाई कोर्ट को भी दे दी है, यानी कि फंडामेंटल राइट से संबंधित जो प्रावधान हैं वो अब ना हाई कोर्ट के पास भी चले गए हैं। I hope so चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो अगर दो राज्यों के बीच में विवाद होगा तो कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट के बीच में जाएगा। अगर केंद्र और राज्यों के बीच में विवाद होगा तो वो भी कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में। और पहले जो मौलिक अधिकार थे वो भी उनसे संबंधित जो भी केस होते थे वो भी कहाँ जाते थे, सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकते थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के कार्यों का दायरा बढ़ गया, इसलिए अब ये शक्ति हाई कोर्ट को भी दे दी गई है आर्टिकल 226 के तहत। तो आरंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब समझ गए भाई? तो आरंभिक क्षेत्र का अधिकार का मतलब यह है कि इसके अलावा और कोई इस अधिकार का प्रयोग नहीं कर सकता। अब देखो अपीलीय क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार का मतलब यह है, देखो मान लो हम जिला न्यायालय में गए और वहाँ पर हमें ऐसा लगता है कि हमें न्याय नहीं मिल पाया, तो उसके बाद हम कहाँ जाएंगे, हाई कोर्ट में जाएंगे। लेकिन हमें लगता है कि हाई कोर्ट में भी हमें न्याय नहीं मिल पाया तो हम कहाँ जाएंगे, सर्वोच्च न्यायालय जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। तो इस प्रकार से हम अपनी अपील उच्च से उच्च स्तर पर करेंगे। सर्वोच्च न्यायालय में भी हमें लगता है कि न्याय नहीं मिल पाया तो हम फिर से अर्जी दाखिल करेंगे, हम फिर से अपील करेंगे। तो भारत में सर्वोच्च अपीलीय जो क्षेत्राधिकार है वो सुप्रीम कोर्ट है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के बाद उससे उच्च जगह पर आप कहीं पर भी अपील नहीं कर सकते। जब हम ब्रिटिश के उपनिवेश थे, अंग्रेजों के उपनिवेश थे, तो सबसे से सर्वोच्च अपीलीय क्षेत्राधिकार था वो था ब्रिटिश काउंसिल के पास, प्रीवी काउंसिल के पास, यानी कि गवर्नर के पास जाना पड़ता था, सबसे उच्च वो था। लेकिन आज़ादी के बाद हमारे यहाँ ये डिसीजन लिया गया कि सर्वोच्च न्यायालय को ही सर्वोच्च अपीलीय क्षेत्राधिकार मिलना चाहिए, यानी कि जो सबसे उच्च अपील है वो सिर्फ और सिर्फ आप कहाँ कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हो। तो कह रहा है भारत में सर्वोच्च न्यायालय सभी न्यायालयों में सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय है, इसे सारे संवैधानिक मामलों में अपीलीय अधिकार प्राप्त हैं। इसके अलावा सिविल, आपराधिक, संपत्ति मामले, मृत्युदंड और अन्य विशेष मामलों में भी इसे अपीलीय अधिकार प्राप्त हैं। अनुच्छेद 132 में प्रावधान किया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय में वो सभी केस जो कि उच्च न्यायालय में विचाराधीन है उस पर अपील की जा सकती है, यानी कि हाई कोर्ट में जितने भी केस विचाराधीन मामले पड़े हैं, पेंडिंग मामले पड़े हैं, उन सब पर अपील कहाँ की जा सकती है, सर्वोच्च न्यायालय में। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर कोई भी हमारे यहाँ संस्था नहीं है जिसमें आप अपील कर सको। तो सर्वोच्च न्यायालय सबसे उच्च क्या है, अपीलीय न्यायालय भी है। ठीक है भाई, यहाँ से यहाँ तक यही बताया गया है। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय की जो अगली शक्ति है वो है परामर्श की शक्ति, यानी कि राष्ट्रपति को अगर किसी संवैधानिक मामले में, वैधानिक मामले में सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श की जरूरत पड़ती है तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को ये सलाह राष्ट्रपति को देनी ही होगी। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय की जो सलाह है वो बाध्यकारी नहीं है।
ये नहीं है कि उसने सलाह दे दी तो अब राष्ट्रपति को मान नहीं मानना है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसने सलाह दे दी तो सरकार को मान नहीं मानना है। सर्वोच्च न्यायालय को परामर्श का अधिकार है, लेकिन अन्य कोर्टों को नहीं है। यानी कि राष्ट्रपति को अगर कोई सलाह लेनी होगी तो निचली अदालत के पास नहीं जाएगा, हाई कोर्ट के पास नहीं जाएगा, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से ही सलाह लेगा और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उसे सलाह देगा, लेकिन इस प्रकार की जो सलाह है वो बाध्यकारी नहीं होगी। इतनी बात क्लियर हो गई। तो परामर्श का क्षेत्राधिकार क्या होता है? परामर्श का क्षेत्राधिकार ये होता है कि न्यायाधीश के द्वारा अगर किसी संवैधानिक मामले में, वैधानिक मामले या विवाद के मामले में कोई या संसद में कोई विवाद होता है, उससे रिलेटेड अगर कोई मुद्दा होता है तो उस मुद्दे का सॉल्यूशन आप मांगोगे उससे, लेकिन ये परामर्श बाध्यकारी नहीं होगा। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय का जो सबसे ज़बरदस्त अधिकार है वो है न्यायिक समीक्षा का अधिकार। न्यायिक समीक्षा का अधिकार मतलब ये है कि आप किसी भी निर्णय की दोबारा से जांच कर सकते हैं। लाइक that, मान लो सर्वोच्च न्यायालय की किसी संवैधानिक पीठ ने एक निर्णय दिया, वो इस निर्णय की समीक्षा खुद ही कर सकता है, यानी कि दोबारा इस केस को रीओपन करवा सकता है। इसके अलावा मान लो संसद ने कोई कानून बनाया, कोई नियम बनाया, तो उसको भी वो न्यायिक समीक्षा के दायरे में ला सकता है। क्या इस कानून को बनाते हुए कानून का पालन हुआ है? क्या संसद ने जो कानून बनाया वो सबके अधिकारों की रक्षा करता है? अगर संसद के द्वारा बनाए गए कानून संसद के अधिकारों की रक्षा, जनता के अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकते तो उनके भी न्यायिक समीक्षा हो सकती है। इसके अलावा जितने भी हाई कोर्ट हैं उनके जितने भी फैसले हैं उनकी भी न्यायिक समीक्षा हो सकती है। तो कह रहा है सर्वोच्च न्यायालय को किसी भी निर्णय की समीक्षा करने का अधिकार प्राप्त है। सर्वोच्च न्यायालय इस मामले में अमेरिका के न्यायालय से ही बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है, क्योंकि अमेरिका में सर्वोच्च न्यायालय में केवल उन्हीं मामलों की सुनवाई की जाती है जो सीधे और सीधे संघ से जुड़े हों। लेकिन भारत के सर्वोच्च न्यायालय की बात करोगे तो ये संविधान की व्याख्या करता है, ये दीवानी और फौजदारी जैसे मामलों की सुनवाई करता है। इसके पास कोई बाध्यता नहीं है, कोई मजबूरी नहीं है। ये इसके आदर्श अधिकार हैं जो कि इसे एक अलग प्रकार से भारत में लोकतंत्र में स्थापित करते हैं। अब हम बात करेंगे हाई कोर्ट्स की। तो हाई कोर्ट्स की बात की जाए तो सिर्फ और सिर्फ इसमें इतना अंतर है कि संविधान में उच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है जो कि राज्य का सर्वोच्च न्यायालय होगा, यानी कि हर राज्य में जो सर्वोच्च न्यायालय होगा वो क्या होगा, हाई कोर्ट होगा। वैसे तो हर राज्य का अपना एक न्यायालय है, किंतु फिर भी कुछ राज्य ऐसे हैं जिनका गठन बाद में हुआ है, तो ऐसे में दो राज्यों के भी कुछ विवाह, कुछ सामूहिक न्यायालय हैं। तो भारतीय संविधान के भाग छः में आर्टिकल 214 से लेकर 231 तक हाई कोर्ट के गठन और कार्यों का वर्णन किया गया है। संसद को अधिकार दिया गया है कि वो दो या इससे अधिक राज्यों के लिए सामूहिक न्यायालय का भी गठन कर सकते हैं, जैसे पंजाब और हरियाणा का एक ही न्यायालय है। इसी प्रकार से असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश का भी एक ही उच्च न्यायालय है, क्योंकि ये सब पहले स्टेट एक जैसे ही थे। केंद्र शासित प्रदेशों की बात करोगे तो केंद्र शासित प्रदेशों में भी हाई कोर्ट का सृजन किया जा सकता है, जैसे कि दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसके अलावा पहले मद्रास भी एक केंद्र शासित प्रदेश था, यहाँ पर हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी। अब देखो उच्च न्यायालय के गठन की बात करोगे तो सर्वोच्च न्यायालय से थोड़ी सी मामले यहाँ पर अलग हैं।
उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की कोई भी न्यूनतम संख्या नहीं है। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट में इस समय चौंतीस जज हैं, लेकिन हाई कोर्ट का ऐसा कोई रूल और रेगुलेशन नहीं है कि हाँ भाई इसमें हम इतने जज रखेंगे ही रखेंगे। राष्ट्रपति समय समय पर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित करता रहता है और उच्च न्यायालय के जितने भी मुख्य न्यायाधीश होते हैं इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति ही करता है, लेकिन ये नियुक्ति डायरेक्ट राष्ट्रपति नहीं करता, इसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट के जजों से क्या लेता है, परामर्श लेता है। ठीक है भाई। इसके अलावा जो हाई कोर्ट के जज होते हैं इनका कार्यकाल बासठ वर्ष का होता है। ये अपना इस्तीफा देकर अपने पद से हट सकते हैं, लेकिन दुराचार के मामले में, अपने पद का दुरुपयोग करने के मामले में राष्ट्रपति ने इनके पद से हटा सकता है। अधिकार क्षेत्र की बात करोगे तो जैसे कि मैंने बताया अभी मौलिक अधिकारों को लागू करने का जो अधिकार है वो अब हाई कोर्ट के पास भी आ चुका है। इसके अलावा वो ये समय समय पर विभिन्न प्रकार के कमेटियों की स्थापना भी करते हैं, क्योंकि इनका कार्यों की जांच करना इनका होता है। सशस्त्र सेना से संबंधित कार्यों को छोड़ दिया जाए, यानी कि सेना के कार्यों को छोड़ दिया जाए, तो समय समय पर ये नियम कानून अपने अपने राज्यों में बना सकते हैं। राज्य सरकार को दिशा निर्देश भी जारी कर सकते हैं। न्यायालय के कार्यों को प्रभावशाली तरीके से बनाया जा सके उसके लिए भी ये रूल और रेगुलेशन बना सकते हैं। इसके अलावा जितने भी अधीनस्थ न्यायालय हैं उनकी देखरेख भी कौन करेगा, हाई कोर्ट ही करेगा। तो इस तरीके से ये हाई कोर्ट की संरचना है। अधीनस्थ न्यायालयों की बात करो तो जिस प्रकार से भारत में सबसे सर्वोच्च क्या है, सर्वोच्च न्यायालय है, हर राज्य का अपना क्या है, एक हाई कोर्ट है। इसी प्रकार से हर जिले का अपना एक अधीनस्थ न्यायालय है। तो उच्च न्यायालय के अंतर्गत अगर हम बात करेंगे तो बहुत सारे न्यायालय आते हैं जिन्हें हम अधीनस्थ न्यायालय कहते हैं। ये न्यायालय राज्य सरकार के कानूनों द्वारा बनवाए गए हैं एवं इनका नाम और पद अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग है, लेकिन फिर भी काम इनका एक जैसा ही है। चूँकि राज्य कई जिलों में विभाजित होता है और हर जिले का एक न्यायालय होता है, इसलिए इसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कहते हैं या फिर लघु न्यायालय कहते हैं। इसके अलावा और भी कुछ न्यायालय होते हैं जैसे उप न्यायालय, मुंसिफ मजिस्ट्रेट न्यायालय, विशेष न्यायिक मजिस्ट्रेट न्यायालय, ग्राम न्याय पंचायतें, इसी प्रकार से न्याय पंचायतें, पंचायत अदालतें, मोबाइल कोर्ट, ऐसे तमाम कोर्ट चलते रहते हैं, सब अधीनस्थ न्यायालयों में आते हैं। ठीक है भाई, आपके कोर्स में ये इतना ही है। अगर आप इसका विस्तृत अध्ययन करना चाहते हो तो लक्ष्मीकांत बुक पढ़ो, उसमें बहुत अच्छे से इसको विस्तारित किया गया है। जिला न्यायालय का मुख्य कार्य यह है कि उसके अधीन जितने भी न्यायालय हैं उनकी अपीलों को सुने और ज़्यादा से ज़्यादा मामले यहीं पर ही रफा दफा कर दें। जैसे कि भारत में जो उत्तराधिकार अधिनियम आया, संरक्षण अधिनियम आया, भूमि ग्रहण अधिग्रहण अधिनियम आया, ये इन सबसे जुड़े हुए जितने भी मामले होते हैं ये सारे के सारे अधीनस्थ न्यायालयों में ही क्या करे जाते हैं, सुने जाते हैं। ठीक है भाई, आगे चैप्टर में न्यायिक समीक्षा की बात की गई है, जैसे कि अभी हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले। तो न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब है न्याय की दोबारा से जांच करना, किसी भी निर्णय की समीक्षा करना। जैसे भी कोई भी डिसीजन आया है तो उस डिसीजन में ये देखा जाता है कि जो व्यक्ति है कहीं उसके अधिकारों का हनन तो नहीं हो रहा, और अगर सुप्रीम कोर्ट का ऐसा लगता है तो वो दोबारा सुनवाई कर सकता है। न्यायिक पुनरावलोकन की जो ये प्रक्रिया ये अमेरिका से ली गई है और इसमें संविधान इसमें जो है सर्वोच्च न्यायालय को शक्ति मिली है कि वो संविधान की व्याख्या भी कर सकता है। जैसे संविधान में किसी शब्द को लेकर मतभेद उठते हैं तो उनकी सही व्याख्या क्या होगी, ये निर्णय कौन लेगा, ये निर्णय सुप्रीम कोर्ट लेगा। इंग्लैंड की बात की जाए तो इंग्लैंड में लिखित संविधान नहीं है, यहाँ पर संसदीय सर्वोच्च सत्ता है। ऐसे में न्यायालय के जो अधिकार हैं वो सीमित हो जाते हैं। लेकिन अमेरिका की बात की जाए तो अमेरिका में न्यायालय को बहुत ज़्यादा शक्तियाँ दी गई और भारत में जो प्रावधान है वो अमेरिका से ही लिया गया है। भारत की बात की जाए तो भारत में सर्वोच्च न्यायालय की बात जो है वो न्यायिक समीक्षा का अधिकार संविधान और विधायी कार्यों पर लागू होता है। जितने भी संविधान में नियम कानून बनेंगे, संसद जितने भी रूल और रेगुलेशन बनाएगी, उसका सर्वोच्च न्यायालय ये जांच करती है कि कहीं वो किसी के अधिकारों का हनन तो नहीं कर रहे हैं, किसी का अधिकार छीन तो नहीं रहे हैं। अगर ऐसा होता है तो उस विधि को सर्वोच्च न्यायालय खुद क्या करता है, रद्द कर देता है। यानी कि संसद अगर कोई कानून बना रही है और अगर वो किसी फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहा है तो संविधान ने सर्वोच्च न्यायालय को ये शक्ति दी गई है कि सर्वोच्च न्यायालय उस कानून को शून्य कर सकता है और ये बात लिखी हुई है आर्टिकल तेरह में। तो इसको लेकर कई बार विवाद बने रहते हैं, जैसे कि सबसे पहला विवाद आया था गोलकनाथ केस में। तो गोलकनाथ केस के संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय ये न, सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि संविधान संशोधन भी एक कानून है। इससे पहले ये था कि संविधान संशोधन एक कानून नहीं है, तो ऐसे में सर्वोच्च न्यायालय उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता। लेकिन गोलकनाथ मामले में ये निर्णय आया कि संवैधानिक जो संशोधन हैं ये भी एक प्रकार से कानूनी है, ये भी जनता को प्रभावित करते हैं और ऐसे में सर्वोच्च न्यायालय को इसमें भी हस्तक्षेप करना चाहिए। इसके बाद आगे चलकर 1970 में जब इंदिरा गांधी ने लोक लुभावन नारे दिए थे, प्रीवी पर्स के खात्मे करने की बात की थी, बैंकों के राष्ट्रीयकरण करने की बात करी थी, तब क्या हुआ था, तब बड़े पैमाने पर विवाद हुआ, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय का मानना था कि ये सभी निर्णय सरकार डायरेक्ट नहीं ले सकती। लेकिन क्या हुआ, इंदिरा गांधी ने इन सभी निर्णयों को नहीं माना और संसद को ही सर्वश्रेष्ठ बताते हुए सारे के सारे निर्णय ले लिए। तो ऐसे में भारत में संसद और न्यायपालिका में कई बार विवाद रहते हैं, जैसे कि इस समय भी 2023 में भी न्यायालय और संसद में कई सारे क्या है मतभेद रहते हैं, क्योंकि न्यायालय को ये लगता है कि वो सर्वोच्च है और संसद को ये लगता है वो सर्वोच्च है। ऐसे में संविधान में समय समय पर बहुत सारे संशोधन हुए हैं, जैसे कि 1972 में संविधान में पच्चीसवां संशोधन प्राप्त किया गया, जिसमें क्या हुआ, विधायिका को शक्ति दे दी गई कि विधायिका यानी कि संसद जो है मौलिक अधिकारों का भी अतिक्रमण कर सकती है। जबकि मूल संविधान में ये लिखा था कि संसद ऐसा कोई कानून बना ही नहीं सकती। आर्टिकल तेरह में लिखा हुआ है कि संसद ऐसा कोई भी कानून बना ही नहीं सकती जिससे हमारे मौलिक अधिकारों का हनन हो। तो ऐसे में जब मौलिक अधिकारों के हनन की बात आई तो सर्वोच्च संसद ने अपना कानून खुद ही बना लिया। इसी प्रकार से 1973 में केशवानंद भारती का मशहूर मुकदमा है और इसके बाद मौलिक अधिकार जो था हमारा एक संपत्ति का अधिकार, उसमें काट छाट भी कर दी गई। तो ऐसे में समय समय पर कुछ विवादित संशोधन रहे हैं, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि जो न्यायपालिका है ये अपना कार्य उस तरीके से नहीं कर पाई है जिस तरीके से इसे करना चाहिए। लेकिन फिर भी ये माना जाता है कि 1970 के बाद न्यायपालिका बहुत ज़्यादा सक्रिय हुई है। मौलिक अधिकारों की रक्षा में वो एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रही है। भारत के संविधान में जितने भी संशोधन हो रहे हैं उसका वो गहराई से अध्ययन कर रही है। सर्वोच्च न्यायालय ने वंचित वर्गों की रक्षा के लिए कदम उठाए हैं। गरीबी, सामाजिक भेदभाव और जागरूकता की कमी के कारण आज बहुत सारे लोग अपने अधिकार की मांग नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में लगातार न्यायपालिका खुद अपनी शक्तियों को बढ़ा रही है ताकि उन लोगों तक भी वो न्याय पहुँचा पाए। जैसे कि 1982 में सर्वोच्च न्यायालय ने एक फैसला सुनाया था कि जो निर्माण मजदूरों के अधिकार से संबंधित था, जितने भी लोग इंफ्रास्ट्रक्चर के काम में लगे होते हैं, निर्माण कार्य में लगे होते हैं, उनके लिए एक बहुत सारे अधिकारों की बात की गई थी। आगे चलकर भारत में न्यायपालिका से जुड़ा एक और मुद्दा आया जनहित याचिका का। पहले क्या होता था, वो व्यक्ति जो खुद पीड़ित होता था वही सिर्फ अपील कर सकता था, लेकिन आज जनहित याचिका के माध्यम से जो बंदा पीड़ित है उसके लिए कोई दूसरा व्यक्ति भी अपील कर सकता है, क्योंकि भारत में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें अपने अधिकारों के बारे में नहीं पता। ऐसे में जिन लोगों को अपने अधिकारों के बारे में नहीं पता वो कोर्ट कैसे जाएगा? तो ऐसे में बहुत सारे आज एनजीओ सेक्टर वर्क कर रहे हैं। इसके अलावा जो बहुत सारे पढ़े लिखे लोग हैं जिन्हें अपने अधिकारों की जागरूकता है, वो क्या करते हैं, बड़े पैमाने पर जनहित याचिकाओं को क्या करते सुप्रीम कोर्ट में दायर करते हैं। जनहित याचिका वे याचिका होती है जो जनता के हित के लिए होती है। ऐसे में जो पीड़ित व्यक्ति है वो अपने आप अपील दायर नहीं करता है, बल्कि उसके लिए एक वर्ग जो है वो अपील दायर करता है। इसके लिए बहुत सारे आयोग आगे चलकर बने हैं, जैसे कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, महिला आयोग, इतना ही नहीं अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग। ये सब इसलिए बने हैं ताकि दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक महिलाओं के अधिकारों की रक्षा की जा सके। आगे चलकर ह्यूमन राइट कमीशन का भी क्या करा गया, गठन किया गया, ताकि लोगों के अधिकारों के हनन होने पर बड़े पैमाने पर जनहित याचिका जारी की जा सके। तो ये माना जाता है लोकतंत्र की रक्षा में आज जनहित याचिका एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन रही है और आज बड़े पैमाने पर लोगों को उनके अधिकार मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, पर्यावरण जैसे गंभीर मुद्दों पर भी आए दिन सर्वोच्च न्यायालय सरकार को आड़े हाथ लेती रहती है। ये सब चीज़ें न्यूज़ में चलती रहती हैं भाई। फिर भी भारत में न्यायिक सुधारों की ज़रूरत है। उसका रीज़न ये है कि जब हम न्यायिक सुधारों की बात करते हैं तो एक और तो हम ये देखते हैं कि न्यायालय बड़े ही तन मन धन से अपने कार्य कर रहा है, लेकिन फिर भी करोड़ों जो केस हैं वो पेंडिंग है। उसका रीज़न ये है कि आज भी हमें बहुत सारे न्यायाधीशों की कमी से जो हमारे न्यायालय वो जूझ रहे हैं। न्यायालय में आज भी बहुत सारे पद खाली हैं। जनसंख्या और क्राइम लगातार बढ़ता ही जा रहा है। परिणाम तक ये माना गया 2010 में एक करोड़ से भी ज़्यादा जो केस हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो ऐसे में न्यायिक सुधार होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं ताकि जो पेंडिंग मामले हैं जल्द से जल्द ख़त्म हो सकें और लोगों को त्वरित न्याय मिल सके। आगे इस चैप्टर का सारांश दिया है और चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है। I hope so अगर इस चैप्टर से कोई भी प्रश्न आता है तो उस प्रश्न का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। देखो भाई, चीज़ें ना बहुत सारी हैं, अगर आप ना एक एक चीज़ को टॉपिक टू टॉपिक अध्ययन करोगे तो कम से कम ना दो से ढाई घंटे की ये लेक्चर हो सकता है, लेकिन हमें आधे घंटे में सारी चीज़ें कवर करनी है। और इसके अलावा आपका कोर्स ना थोड़ा छोटा है, इसमें उतनी सारी चीज़ें नहीं है जितनी सारी चीज़ें होनी चाहिए। ठीक है भाई, तो फिर भी कोशिश की जाती है कि आधे घंटे में सारी चीज़ें कवर कर दी जाएँ और चीज़ें आपको समझ में भी आ जाएँ।
तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करो कि चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।